हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Doon Tastes में। आज की रेसिपी होने वाली है zaffrani chicken tikka पुलाव, जो कि बहुत ही ये आसान सी रेसिपी है और बहुत ही सिंपल मसालों से तैयार होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक प्लेट में दही लिया है और दही लेने के बाद में फिर मैंने इसमें एक चम्मच भरकर लहसुन का पेस्ट ऐड किया है और एक चम्मच भरकर मैंने इसमें अदरक का पेस्ट ऐड किया है और अब इसमें मैंने दो चम्मच भरकर टिक्का मसाला ऐड किया है। अब टिक्का मसाला ऐड करने के बाद में टेस्ट के हिसाब से फिर मैंने इसमें नमक ऐड किया है और फिर इसमें मैंने थोड़ा सा इसमें फूड कलर रेड वाला ऐड करके अब इन सारे मसालों को हमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। ये क्योंकि हमें चिकन टिक्का मसाला पहले रेडी करना है, तभी हमारा मसाला रेडी हो गया है चिकन का। अब ये मैंने ना ये ये चिकन का पीस लिया है जो कि थाई के साथ में है, लेग पीस में। तो आपको ना इस पुलाव में आपको बड़ा चिकन का पीस लेना है। तो अब ये सारे मसालों को अच्छी तरीके से चिकन में हमें लगाना है। तो खूब मसल मसल के जितने भी ये मैंने ना कट लगाए हैं, इन सब के अंदर अच्छी तरीके से हमें मसाला लगाना है। तो खूब अच्छी तरह तरीके से चारों तरफ से मसाला जब हमारा लग जाएगा तब उसके बाद में फिर हमें इसे ना रखना है थोड़े देर के लिए। तो अब इसको हमने खूब अच्छे से मसल के मसाले में इसको चिकन को लगा दिया है। अब हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। अब जब 15 से 20 मिनट हो जाएंगे तो उसके बाद निकाल कर एक ना पैन में हमें इसे कुक करना है। तो ये सारे पीसों को आप निकाल के पैन में डाल दीजिएगा और फिर उसके बाद एकदम मीडियम फ्लेम कर दीजिएगा। तो मीडियम फ्लेम से ये अपने ही मसालों में ये पकेगा। तो अब हमने एकदम मीडियम फ्लेम कर दिया है। तो अब ये देखिए मीडियम फ्लेम कर देने के बाद चिकन ने ना अपना पानी छोड़ दिया है। तो हमें इस ना चिकन को अल्टी पल्टी करके इसी के पानी में मीडियम फ्लेम में इसको कुक करना है, क्योंकि ये बड़े पीस हैं तो इसलिए एकदम मीडियम फ्लेम में आपको पकाना है कि अंदर से अच्छी तरीके से ये ना कुक हो जाए। तो इधर इसको अल्टी पल्टी हमें ऐसे करते रहना है। तो देखिए अब हमारा मसाला ना खूब अच्छी तरीके से ड्राई हो गया है। तो अब इसको ना हमें पलट के दोनों साइड से ना ऐसे पलटते रहना है। तो अब देखिए अब ये हमारा ना दोनों साइड से ये चिकन अच्छी तरीके से पक गया है। अब इसमें थोड़ा सा हम ना कोयले का स्मोक देते हैं, जिससे कि हमारा टिक्के का फ्लेवर आएगा। तो कोयला रख के एक प्लेट से आप ये ढक्कन से ढक दीजिएगा तो इसमें इसका स्मोकी फ्लेवर आ जाएगा। अब इधर एक ना बॉल में मैंने ये ऑयल लिया था। जब ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें ना आप ना प्याज को चॉप करके अच्छे से फ्राई कीजिएगा। जब प्याज को अच्छे से गोल्डन कलर की फ्राई हो जाएगी ना तो आधी प्याज आप इसको एक प्लेट में निकाल लीजिएगा। लास्ट में हमें गार्निश करना है। अब इसी में फिर मैंने दो चक्री फूल और दो से तीन जावित्री, एक चम्मच भरकर मैंने ज़ीरा और उसके बाद एक चम्मच भर के मैंने काली मिर्च और एक चम्मच भर के मैंने इसमें लौंगें डाली हैं और इसमें मैंने आठ से दस इलायची और दो दालचीनी, इन सारे साबुत मसालों को प्याज में अच्छी तरीके से हमें फ्राई कर लेना है। तो जब हमारे प्या, ये मसाले फ्राई हो जाएँगे तब उसके बाद में मैंने इसमें एक चम्मच भरकर लहसुन का पेस्ट, एक से दो चम्मच भरकर लहसुन का पेस्ट डालिएगा और उसके बाद में एक चम्मच भरकर इसमें अदरक का पेस्ट ऐड करके इन मतलब अदरक लहसुन को भी हमें अच्छे से फ्राई करना है ताकि इसकी स्मेल निकल जाए। जब ये अदरक लहसुन का पेस्ट अच्छे से फ्राई हो जाएगा तब फिर हमें इसमें फिर मसाले डालने हैं। तो अभी अदरक लहसुन अच्छे तरीके से फ्राई हो गया है। तो अब इसमें हम ना बिरयानी मसाला डालेंगे। तो एक से दो चम्मच भर के ना खूब अच्छे से आप इसमें बिरयानी मसाला डालिएगा। और बिरयानी मसाला डालने के बाद में फिर इसमें आप टेस्ट के हिसाब से ना नमक ऐड कीजिएगा। अब नमक ऐड करने के बाद में फिर इसमें हम टमाटर डालेंगे। तो टमाटर इसमें ना गोल साइज़ में डालिएगा और बड़े बड़े चॉप करके डालिएगा, जिससे कि आपके टमाटर पुलाव में दिखे। अब इसमें मैंने चॉप करके लंबे लंबे साइज़ में यह हरी मिर्ची डाल दी है। तो जितना आप तीखा खा, खाती हो उसी हिसाब से आप ना हरी मिर्ची इसमें ऐड कीजिएगा। तो थोड़ा चटपटा पुलाव बनाने के लिए थोड़ी सी ज़्यादा हरी मिर्च आप इसमें ऐड करके और अच्छे से ना टमाटर हरी मिर्ची को फ्राई करिएगा। फिर इसमें हम ना न पानी डालेंगे और पानी डाल के फिर पानी को थोड़ा सा ना हम बॉयल देंगे। तो जब पानी में अच्छे से बॉयल आ जाएगा तब इसमें हम ना ये बासमती राइस डालेंगे। तो मैंने ना बासमती राइस थे तो मैंने इसको भिगोया नहीं है, डायरेक्ट ऐसे ही धो के और मैंने इसमें डाल दिया है बाउल में। तो बासमती राइस हो तो उसको आपको नहीं भिगोने हैं और अगर सैले चावल हो तो फिर आप आधे घंटे के लिए भिगो दीजिएगा। अब चावल को पानी में हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो फिर जब पानी में चावल हमारे अच्छे से मिक्स हो जाएँगे तो फिर इसमें थोड़ा सा नींबू का रस आप ऐड कीजिएगा और नींबू के रस को ऐड करने के बाद में फिर इसमें धनिया पत्ती और अगर पुदीना हो तो वो भी इसमें चॉप करके डाल दीजिएगा और फिर इन, इनको अच्छी तरीके से चावल में मिक्स कर लीजिएगा। नींबू से और धनिया पत्ती पुदीना से बहुत अच्छा आपके पुलाव का टेस्ट आएगा। अब इधर पुलाव को हमने पकने के लिए रख दिया एक साइड में। अब इधर थोड़े से दूध में चार से पाँच ना मैंने ये ज़ाफ़रान के जो धागे थे उसको डाल दिया है। तो आप दूध में उसको भिगो के रख दीजिएगा और इधर ना हम तेज़ आँच में इन चावलों को कुक करेंगे। तो पूरे तेज़ आँच में आपको चावल को पकाने हैं। अब ये देखिए हमारा पानी ना चावलों का मतलब पूरा मतलब जल चुका है। तो जब पानी हमारा ख़त्म हो जाए तो फिर ये जो हमने ज़ाफ़रान भिगोए थे दूध में उस, उसको इसमें ऐड कर देना है। और जब हम दूध और ज़ाफ़रान इसमें ऐड कर देंगे, फिर उसके बाद में फिर हमने जो चिकन टिक्का बनाया था तो फिर चिकन को निकाल के हमें पुलाव के ऊपर रखना है। तो अब ना ये साइड्स में और चिकन के सारे पीस को आप फैला के और रख दीजिएगा। तो किनारे किनारे साइड में सारे पीसों को आप ना ऐसे फैला के रख दीजिएगा और बीच में थोड़ा सा चॉप किया हुआ पुदीना और धनिया पत्ती इसमें डाल दीजिएगा। उससे बहुत अच्छी खुशबू आएगी पुलाव में। और फिर उसके बाद जो हमने प्याज फ्राई करके निकाली थी, उसको भी गार्निश कर दीजिएगा। और गार्निश करने के बाद में पाँच से दस मिनट के लिए फिर ढक्कन ढक के आपको रखना है। तो ये देखिए दस मिनट के बाद में एकदम मीडियम फ्लेम में मैंने रख दिया था दम में। तो देखिए दस मिनट के बाद में आपका ये zaffrani chicken tikka पुलाव बनकर रेडी है। तो ये बहुत ही लाइट मसालों से ये बनता है। तो इसमें टिक्के की फ्लेवर आता है इस पुलाव में और खुशबू जो है तो बहुत ही अच्छी आती है ज़ाफ़रान की। तो इसको आप लोग ना एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, zaffrani chicken tikka पुलाव। तो आपको ये रेसिपी एक बार जब आप ट्राई करेंगे तो घर में सब लोगों को ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो अगर मेरी ये रेसिपी आप लोग को पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा।